नमस्ते दोस्तों, GP Online Classes में आप सभी का एक बार पुनः स्वागत है। हमने मिशन एलडीसी 2024 शुरू किया है और आज से 6 से 7 महीने बाद आपका एलडीसी एग्जाम 2024 होने वाला है। इसको हमने टारगेट किया है और ये टारगेट आपको अचीव करना है। आपको सोते समय, जागते समय वो जो डेट मैंने आपको कल बताया था, मेंशन किया था, वो डेट आपको नहीं भूलना चाहिए। वो डेट आपको समय बदलते आ जाएगा, जून कब आ जाएगा, जुलाई कब आ जाएगा, वो आपको पता नहीं चलेगा। लेकिन जो बीच में आपको समय मिल रहा है ना, इसका यूटिलाइजेशन ही आपको आपके सक्सेस की ओर ले जाएगा। डाकघर गाइड भाग एक का ये पार्ट टू सेशन है। इस सेशन में भी हम 50 क्वेश्चन कवर करेंगे। GP Online Classes केवल एलडीसी के लिए काम करता है। GP Online Classes ने 2024 के एलडीसी के लिए एक टैगलाइन दिया है, the guidance which ensure absolute success, वह मार्गदर्शन जो आपकी सफलता निश्चित करे। किसी भी सेशन का शुरुआत करते हैं, एक मोटिवेशनल लाइन के बारे में चर्चा करते हैं। जरूरी हो जाता है कि आपका जो कंसिस्टेंसी है, जो आपका एनर्जी है आपके विभागीय परीक्षा के लिए, वो आपके अंदर बरकरार रह सके। आज का मोटिवेशनल लाइन है, इस दुनिया में जो भी व्यक्ति आया है उस हर व्यक्ति को संघर्ष करना होता है। जो हंसकर करेगा वो राजा बनेगा। पहला क्वेश्चन स्क्रीन पर लगा रहा हूं। पहला question post office guide part one का दूसरा पार्ट है, ये पार्ट टू है। 51 नंबर क्वेश्चन है। ये गाइड पूरा अंतर्देशीय डाक से संबंधित है और 1986 का एडिशन है। चलिए 51 नंबर का क्वेश्चन बोला है, which one of the following work is not generally perform by railway mail service offices during the schedule hour on Sunday. शानदार सा क्वेश्चन भाई साहब, शानदार सा क्वेश्चन स्क्रीन पर सेट किया है कि रविवार को निर्धारित घंटों के दौरान साधारणतः सभी रेल डाक सेवा कार्यालय में निम्नलिखित में से, निम्नांकित में से कौन सा कार्य हम नहीं करते हैं। चलिए कुछ ऑप्शन दिए हैं, कुछ ऑप्शन दिए हैं। बोला है संडे का बात कर रहा है, संडे को कौन सा कार्य नहीं करता है। आरएमएस का ऑफिस के बारे में जिक्र किया गया है। सभी के दिमाग में एक सवाल उठ रहा हो, भाई टिकट, टिकट और स्टाम्प वगैरह स्टेशनरी जो भी आता है डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट सेल करता है, उसको तो हम बेच देते हैं। इसके अलावा और कौन सा कार्य, इशू ऑफ पोस्टल सर्टिफिकेट, ये भी हो गया, डाक प्रमाण पत्र अगर किसी को चाहिए तो वो जारी कर देता है, पहले जारी किया जाता था। रजिस्ट्री आर्टिकल का हम बुकिंग करते हैं। अब डाक प्रमाण पत्र क्या होता है, पहले जो होता है अपने रजिस्ट्री आर्टिकल के लिए यदि आपको प्रूफ वगैरह चाहिए तो हाथ से लिख के सर्टिफिकेट बनाकर दे देते थे। तो ये, ये तीनों काम ए में जो दिया है, इसके अलावा जो बी में दिया है, सी में दिया, तीनों काम करेंगे। रविवार को आरएमएस के ऑफिस में जो डिलीवरी का काम है वो नहीं होगा। इस वजह से 99% लोगों ने इसका जवाब सही दिया है। अगला क्वेश्चन को हम टारगेट करते हैं, 52 नंबर का क्वेश्चन है। जो भी चीजें हम पढ़ेंगे एज पर गाइड पढ़ेंगे, कोई समस्या होगी गाइड का रेफरेंस लेंगे।
अगला question, sold at telegraph branch of United Postal Telegraph House when they are open to public. बताइए अगला क्वेश्चन है कि संयुक्त डाक तार घरों की तार शाखा में उस समय में जब जनता के लिए खुले रहते हैं वहां पर बेचे जाते हैं। संयुक्त डाकघर का जो सिचुएशन था, जो इसका स्ट्रक्चर था, वो पहले होता था, अभी ये तारघर वाला जो सिस्टम है ये बंद हो चुका है। लेकिन हमें अगर जानने को मिल रहा है, हमारे सिलेबस में दिया है, डिपार्टमेंट ने बोला है कि पढ़िए, पहले भी जो होता था उसको भी जानिए, अभी जो हो रहा है उसको भी जानिए, तो उसी के बारे में क्वेश्चन था। बताइए, पोस्टेज स्टाम्प, इसके अलावा post card, inland letter card, envelope या फिर ये सभी। Which option is correct, give me right answer on comment box. Uttar number D, ये सभी चीजें जो ऊपर बताई गई हैं, ये सभी चीजों का फैसिलिटी जो है संयुक्त तार डाकघरों में दिया जाता था। अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, 53 नंबर क्वेश्चन है, give the wrong statement regarding mobile post office. Mobile post office के संबंध में एक गलत कथन का चयन करना है। चलिए कुछ ऑप्शन दिए हैं तो ऑप्शन को पढ़ेंगे तभी तो हम गलत कथन का चयन कर पाएंगे। चलिए ऑप्शन देखिएगा, ऑप्शन को ध्यान से समझने का ट्राई कर लीजिएगा। Open Sunday post office holiday, तो आपके दिमाग में आ रहा है क्या संडे और डाकघर का छुट्टी के दिन मोबाइल पोस्ट ऑफिस खुलता है? अरे नहीं खुलता यार, बताया कि केवल नाइट पोस्ट ऑफिस खुलता है। तो पहला बात हमारा गलत हो गया। दूसरा, ये बिल्कुल स्टाम्प का सेल करेगा, स्टेशनरी का सेल करेगा, सर्टिफिकेट ऑफ पोस्टिंग को भी जारी करेगा किसी भी आर्टिकल के लिए। इसके अलावा बुकिंग एयर पार्सल और लेटर आइटम, मतलब हवाई पार्सल का बुकिंग भी करता है और इसके अलावा किसी भी आर्टिकल का रजिस्ट्री करना है उसको भी कलेक्ट करता है। लेकिन ये रविवार और डाकघर छुट्टी के दिन नहीं खुलता है। ये सिचुएशन आपको समझ में आ गया। कभी पूछा कि रविवार और डाकघर छुट्टी के दिन क्या खुलेगा, तो आपको शॉर्ट में याद रखना है नाइट पोस्ट ऑफिस, जिसको मैंने एनपीओ लिख दिया है। एनपीओ जो है और आपका रविवार को भी खुलेगा और डाकघर छुट्टी के दिन भी खुलेगा। मोबाइल पोस्ट ऑफिस में तीन चार चीजें होंगी। एक तो हवाई पार्सल का बुकिंग होगा, लेटर का बुकिंग होगा, इसके अलावा अनरजिस्टर्ड आर्टिकल को भी कलेक्ट करेंगे। दूसरा चीज क्या नहीं होगा, तो वैल्यूएबल आर्टिकल नहीं लेंगे, इंश्योर्ड आर्टिकल यहां पर नहीं लेंगे। पिछला जो सेशन किया था उस पर यह क्वेश्चन हमने कवर किया था। अगला क्वेश्चन देखिएगा 54 नंबर का, which of the following facility are provided by mobile post office. बताइए कि कौन सा सुविधा जो है मोबाइल पोस्ट ऑफिस में आपको मिलेगा। अगला देखिएगा, which of the following facilities are provided by mobile post office. तो ये booking of surface and air mail, मतलब स्थल और हवाई डाक का दोनों का बुकिंग करेगा, गैर रजिस्ट्री आर्टिकल भी कलेक्ट करेगा, टिकट भी बेच सकता है, हवाई डाक सामग्री भी बेच सकता है। तो ये तो आपने देखा, आपने अगर रूलिंग पढ़ा तो ये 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 तीनों कंडीशन अप्लाई होता है, तो उत्तर हमारा डी हो गया। जब ऊपर के तीनों काम हो गए तो हमारा डी उत्तर करेक्ट हो गया। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला सवाल स्क्रीन पर सेट किया है, 55 नंबर का सवाल है, देखिएगा।
If in every post office the work on all the window of the post office is stopped as per number of hour fixed working hour on a normal working day of the week. प्रत्येक डाकघर में सप्ताह के सामान्य कार्य दिवस में जितने बजे तक काम करने का समय नियत किया गया है उतने बजे जाने पर सभी खिड़कियों पर काम यथावत रोक दिया जाता है। सवाल पूछा है कि एक टाइम पीरियड आपको डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट ने दिया कि आप अगर इतना टाइम से इतना टाइम के बीच में आएंगे तो आपका काम होगा। यदि उस बीच में कोई कस्टमर गया तो बाकी जो अपने काम है डिपार्टमेंट को उसको रोकेगा और जो आपका काम है उसको प्रायोरिटी देगा। तो इस कथन के बारे में आपको सोचना है और कमेंट में ये बताना है कि कथन वो सही है या फिर गलत है। तो ऑप्शन नंबर ए आपको बोला कि the statement sometime true sometime false. दूसरा बोला these statement are true, these statement are false, none of the above. Which option is correct? Give me right answer on comment box. The statement is right, the statement are true. यह कथन बिल्कुल सत्य है। आज के बाद यह कथन आपको नहीं भूलना चाहिए। अगला सवाल स्क्रीन पर सेट किया है, 56 नंबर का सवाल है। इंक्वायरी करना है किसके बारे में, अपना आर्टिकल है, सेविंग बैंक है, इसके अलावा इंश्योरेंस है, किसी भी पोस्टल डिपार्टमेंट का जितना प्रोडक्ट है किसी भी बारे में यदि आपको इंक्वायरी करना है। और अगला बोला है कि उसका बिक्री, डाक प्रमाण पत्र जारी आदि से संबंधित जो भी काम है उनका समय सीमा क्या है। क्वेश्चन नंबर 56 बताइएगा। ड्यूरिंग ऑल वर्किंग आवर, जो कार्य समय है उन सभी के दौरान, या फिर अगला ऑप्शन है 10 टू 1 PM, 2 to 5 PM, या फिर नन ऑफ द अबव। एक स्ट्रक्चर है, अगर आपने मेरा डिटेल वाला वीडियो देखा है, डिटेल वाला पीडीएफ देखा है तो आपको याद होगा एक स्ट्रक्चर है कि भाई साहब सेविंग बैंक का काम कितना होगा, इसके अलावा आर्टिकल का बुकिंग का काम कितना होगा, पूछताछ करना है उसके लिए क्या समय निर्धारित है। तो 56 का ए जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी डाकघर का समय है उस सब, उस सभी समय के दौरान भी आप डाकघर पर जाते हैं तो आप पूछताछ कर सकते हैं, टिकट ले सकते हैं, सर्टिफिकेट आप पोस्टिंग ले सकते हैं। क्वेश्चन समझ में आ गया, इसी वजह से अगले क्वेश्चन को हम टारगेट करते हैं। Which work is not done on Sunday and other post office holiday? 57 number question है। सवाल पूछा है कि कौन सा कार्य जो है वो रविवार और पोस्टल हॉलीडे के दिन नहीं किया जाएगा। कुछ ऑप्शन दिया है और स्क्रीन पर उसको पढ़ना है, उसके बाद कमेंट बॉक्स में डालना है। चलिए 57 नंबर क्वेश्चन है, देखिएगा। Which work is not done Sunday and other post office holiday? Delivery related work, payment of money order, saving bank related work, या फिर all of the above. Which option is correct? Question number 57, right answer is D.
ये सभी काम मैंने एनपीओ के बारे में बताया था कि रविवार को एनपीओ खुलेगा और उन सभी दिनों में ये सभी काम जो है नहीं किए जाएंगे। ये सभी काम मतलब जो स्क्रीन पर लगाया है, जो स्क्रीन पर बताया कि डिलीवरी नहीं होगा, मनी ऑर्डर का भुगतान नहीं होगा, सेविंग बैंक का काम नहीं होगा, तो इसका उत्तर डी करेक्ट है। अगले क्वेश्चन को टारगेट करते हैं। जो भी क्वेश्चन है थ्योरी से निकाल कर बनाए गए हैं, चुनिंदा सवाल है। जब मैं आपको पीवाईक्यू उठा के दूंगा तो आपको देखने को मिलेगा कि सर ने जो पढ़ाया था अपने मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में वो वहां पर भी देखने को मिल रहा है। चलिए अगला सवाल देखिएगा। अगला सवाल स्क्रीन पर लगाया, mobile post office is close on Sunday and other post office holiday. Mobile post office रविवार और अन्य डाकघर छुट्टी के दिन बंद रहते हैं। सवाल किया गया है, the statement sentence is true, sentence is false या फिर ए एंड बी दोनों, इनमें से कोई कौन सा उत्तर सही है? इस क्वेश्चन का जो उत्तर है वो हो जाएगा ए, मतलब स्टेटमेंट जो है वो सही है। रविवार को जो मोबाइल पोस्ट ऑफिस है और अन्य डाकघर छुट्टी के दिन बंद रहता है। चलो अगला सवाल देखो, अगला सवाल देखो स्क्रीन पर लगा दिया। Which two mobile post office have been allowed to book money order. चलिए बताइएगा कि किन दो डाकघरों को मनी ऑर्डर बुक करने का इजाजत दिया गया है। चलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन स्क्रीन पर लगाया है, किन दो डाकघरों को मोबाइल पोस्ट ऑफिस को मनी ऑर्डर बुक करने का इजाजत दिया गया है। चलिए मद्रास नागपुर, दिल्ली मुंबई, पूना जयपुर, भोपाल कानपुर। जो करेक्ट जवाब होगा वो हो जाएगा मद्रास नागपुर। तो ऐसे मोबाइल डाकघर जिनको मनी ऑर्डर बुक करने का परमिशन दिया गया, तो नाम याद रखिएगा मद्रास और नागपुर। अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर लगा दिया है। 60 नंबर क्वेश्चन है, who give the right to desirability of prepayment postage for unregistered article. बताइए डाक भार की पूर्व अदायगी की वांछनीयता अपंजीकृत आर्टिकल के लिए कौन अधिकार देता है? चलिए बताइए कौन आपको अधिकार देगा प्रीपेमेंट ऑफ पोस्टेज के लिए अनरजिस्टर्ड आर्टिकल में? सेक्रेटरी पोस्ट, इसके अलावा डीजी पोस्ट, एडीजी या फिर एचओसी हेड ऑफ सर्किल। कौन सा उत्तर सही है? डाक भार की पूर्व अदायगी की वांछनीयता पंजीकृत आर्टिकल की राइट कौन देता है? उत्तर नंबर आपका डी करेक्ट है। कई बार आपने रिपीटेड क्वेश्चन है आपको देखने को मिला होगा, एचओसी के पास ये अथॉरिटी होता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, which is the following work is done by mobile post office. कौन सा इनमें से कौन सा कार्य, इनमें से कौन सा कार्य जो है वो मोबाइल पोस्ट ऑफिस करेगा? तो पिछला क्वेश्चन हमने कवर किया था, वहां पे चर्चा किया था कि कौन सा कार्य नहीं होता है। फिर अगला क्वेश्चन आया, अब बोला कौन सा कार्य होता है, तो letter post, letter, letter type का आर्टिकल का पोस्टिंग होगा, बिल्कुल बात सही है। तो पहला ऑप्शन तो आपका एकदम करेक्ट हो गया। टिकट का इस बिक्री भी कर सकते हैं इस पोस्ट ऑफिस में, बिल्कुल ये बात भी सत्य हो गया है।
इसके अलावा जो हवाई डाक का आर्टिकल है उसको भी हम कलेक्शन करते हैं, तो ये बात भी सत्य हो गया है। तो लगभग लगभग सभी लोगों का उत्तर करेक्ट आ रहा है। तो अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, इसका उत्तर डी है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, Which the following article can not be posted in letter box? कौन सा आर्टिकल लेटर बॉक्स में पोस्ट नहीं किया जा सकता? आपको पता होना चाहिए कि लेटर बॉक्स में एक निश्चित टाइप के आर्टिकल, आगे आने वाले सेशन में आपको क्वेश्चन भी देखने को मिलेगा कि लेटर बॉक्स में निश्चित टाइप के आर्टिकल पोस्ट किए जा सकते हैं। तो बताइए कौन सा आर्टिकल आप पोस्ट नहीं कर सकते? पोस्ट कार्ड, पोस्ट कार्ड तो डाल सकते हैं, पोस्ट कार्ड तो आपका अनरजिस्टर्ड का कैटेगरी में आता है। आईएलसी, आईएलसी भी डाल सकते हैं। अनरजिस्टर्ड आर्टिकल जिसको मैं यूआर लिख देता हूं इसको भी डाल सकते हैं। जो आपका आर्टिकल है वो रजिस्टर्ड, रजिस्टर्ड पोस्ट जो है उसे आप लेटर बॉक्स में नहीं डाल सकते, इसको आपको window of the post office में ही डालना पड़ेगा, मतलब डाकघर की खिड़की पर ही डालना पड़ेगा। अगला सवाल 63 नंबर का है और सवाल पूछा है due to large size the article which can not be put in letter box the article can be presented window the post office, window of the ban, both A and B या फिर नन ऑफ these. चलिए बताइए, पहली बार जो जीपी ऑनलाइन का साथ पकड़ रहे हैं उनको जीपी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म को चूज करके कैसा फील हो रहा है, इसके बारे में भी कमेंट करके हमें अपना राय फीडबैक जरूर बताइए। GP Online Classes को जो पहली बार चूज कर रहे हैं किसी के सजेशन से, अपने फ्रेंड सर्किल, अपने कलीग, किसी का भी सजेशन से, तो उनको जो सेशन मिल रहे हैं, जो गाइडेंस मिल रहा है या फिर जो शेड्यूल मिल रहा है उनको कैसा लग रहा है, इसके बारे में हमें अपना फीडबैक जरूर दिया करें। चलिए बताइए, तो जो आर्टिकल बड़े होने का आर्टिकल लेटर बॉक्स में पोस्ट नहीं किया जा सकते उनको या तो डाकघर की खिड़की पर दे दें या तो विंडो ऑफ द बैन दे दें। चलिए अगला सवाल देखिएगा 64 नंबर का। 64 नंबर का सवाल है, इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको जरूर देखिएगा, इसको जरूर देखिए। बताइए, there is main difference, important ये क्वेश्चन है, आया हुआ question, there is main difference about post distribution urban area and the post distribution rural area. बताइएगा, बताइएगा कि शहरी क्षेत्र और ग्रामीण क्षेत्र में जो बांटी जाने वाली डाक है उस पर क्या डिफरेंस है, उनमें पते के संबंध में क्या डिफरेंस है, नेम ऑफ एड्रेसी, प्रोफेशन यदि कोई है तो, नंबर ऑफ हाउस या फिर father and husband name. Correct उत्तर बताइए आप। जैसे आपको पता होना चाहिए कि जब आप आर्टिकल किसी गांव के लिए संबोधित कर रहे हैं तो वहां पर पिता या पति का नाम होना जरूरी हो जाता है, ठीक है, और शहर को कर रहे हैं तो ये चीज कंपलसरी नहीं है, इसलिए इसका उत्तर डी करेक्ट है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया है, इसलिए इसको ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, camp article should not be sent, कि कैंप आर्टिकल नहीं भेजा जाना चाहिए।
बताइए, at the post town address, camp address, both A and B या फिर none of these. Important question, बताइए कैंप आर्टिकल नहीं भेजा जाना चाहिए। बताइए कैंप आर्टिकल नहीं भेजा जाना चाहिए। अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा इस क्वेश्चन की ओर। कैंप आर्टिकल कैंप के पते पर जाएगा, पोस्ट टाउन के पते पर नहीं जाएगा, यह आपको ध्यान रखना है। बड़े अधिकारियों के लिए कैंप आर्टिकल भेजा जाता है तो केवल कैंप के पते पर ही जाएगा। 66 नंबर का सवाल स्क्रीन पर लगाया। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन देखिएगा 66 नंबर का, at which address should the post of navy force employed be sent. जल सेना के कर्मचारियों की डाक किस पते से बढ़ती है या फिर कैसे भेजी जानी चाहिए? चलिए, छप्पन एपीओ, 99 एपीओ, डाकघर का पता या फिर fleet mail office Mumbai. Question number 66 important question है, देखिएगा इस क्वेश्चन को, जवाब कमेंट बॉक्स में डालिएगा। बिल्कुल, जब भी बात आएगा जल सेना के बारे में, जल सेना का बात आएगा, आपको एक बात होना चाहिए ध्यान, फ्लीट मेल ऑफिस के द्वारा इसका डाक का नियंत्रण किया जाता है। जो थल सेना और आपका वायु सेना रहेगा उसका डाक का नियंत्रण छप्पन एपीओ और 99 एपीओ से किया जाता है। चलिए अगला देखिएगा, अगला क्वेश्चन देखिएगा, अनिश्चित पते वाले आर्टिकल को, article with indefinite address will be sent to return letter office, will be sent sender, will not be deliver, none of these. ये अनिश्चित पते वाले आर्टिकल को भेजा जाएगा पुनः प्रेषण केंद्र या फिर प्रेषक को, या फिर वितरण नहीं करेगा, या फिर इनमें से कोई नहीं। इस आर्टिकल पर निश्चित पता नहीं लिखा है। उत्तर इसका सी होगा। पूछा गया क्वेश्चन है, 2020 में ये क्वेश्चन पूछा गया था। याद करिए इस क्वेश्चन को, यदि कोई आर्टिकल वितरण के लिए मिल रहा है, पोस्ट बॉक्स के पते पर भेजा गया है, लेकिन वितरण डाकघर में यह पता चला कि उस व्यक्ति के पास कोई भी पोस्ट बॉक्स अभी नहीं है, तो आर्टिकल के साथ क्या व्यवहार किया जाएगा? बताइए इस क्वेश्चन को। पहला जो कंडीशन बनेगा वहां पे आपको दिखाएगा कि आर्टिकल डिलीवर नहीं किया जाएगा। इसका जो क्वेश्चन का आंसर है वो हो जाएगा बी। कोई आर्टिकल डिलीवरी के लिए प्राप्त हो रहा है, बाद में पता चलता है कि उस व्यक्ति के पास पोस्ट बॉक्स नहीं है, आर्टिकल आरटीएस कर दिया जाएगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो आज के बाद ये क्वेश्चन को कोई भी कंफ्यूज नहीं होगा। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल स्क्रीन पर, प्रत्येक सर्किल के रेल डाक सेवा कार्यालय और सेक्शन पर किसका नियंत्रण होता है? Who control the rail mail service offices and section in each circle है?
रेल डाक सेवा के सभी कर्मचारियों का, रेल डाक सेवा के पोस्ट मास्टर का, या फिर रेल डाक सेवा के अधीक्षक या फिर निरीक्षक का। काफी इंपॉर्टेंट सवाल है। आरएमएस के कार्यालय मतलब मेल ऑफिसेस और सेक्शन पर किसका कंट्रोल रहता है? काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, यह इंपॉर्टेंट है। जैसे डिवीजन का हेड होता है एसपीओज मतलब डाकघर का अधीक्षक, वैसे आरएमएस डिवीजन का हेड होता है रेल डाक सेवा का अधीक्षक, और उसके नियंत्रण में जितने भी ऑफिसेस रहते हैं उस आरएमएस में वो सभी उसके अंतर्गत आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, where to know address local superintendent post office और railway mail office goes to any office, railway office, railway mail office या फिर पोस्ट ऑफिस या रेलवे मेल ऑफिस, इनमें से कोई नहीं। बताइए, इजी क्वेश्चन है कि रेल डाक सेवा अधीक्षक या डाकघर अधीक्षक का पता कहां से मालूम कर सकते हैं। सवाल काफी सरल है, किसी भी डाकघर से, आरएमएस से इसका पता आप कर सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 71 स्क्रीन पर सेट किया है। क्वेश्चन नंबर 71 स्क्रीन पर सेट किया है। चलिए जवाब दीजिएगा। सैनिक मुख्यालय क्वार्टर मास्टर जनरल नई दिल्ली 11 का निदेशक होता है। संचार मंत्रालय, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल, सीमा सुरक्षा बल, सैनिक डाक सेवा का प्रधान। क्वेश्चन नंबर 71 स्क्रीन पर सेट करिएगा और इसका जवाब मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। चलिए अगला सवाल, इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में बता। इसका उत्तर बिल्कुल, इसका उत्तर 71 का उत्तर डी, डी जो है इसका करेक्ट जवाब होगा। चलिए अगला सवाल को टारगेट करें। इस सवाल को आपने सही कर लिया है। अगला सवाल, office of posting means expression refer to, प्रेषण डाकघर अभिव्यक्ति से तात्पर्य क्या है? The post office deliver mail to sender address, post office does not deliver mail sender address, जो पाने वाले के पते पर डाक बांटता है, जो पाने वाले के पते पर डाक नहीं बांटता है। प्रेषण डाकघर कहीं पे आपको देखने को मिले, प्रेषण डाकघर, उसका तात्पर्य क्या हो जाएगा? कुछ लोग 72 का ए दे रहे हैं, जवाब बिल्कुल सही है। ऐसा डाकघर, ऐसा पोस्ट ऑफिस जो प्रेषक के पते पर डाक बांटेगा उसे हम प्रेषक डाकघर के नाम से जानेंगे। 73 नंबर क्वेश्चन, बढ़िया क्वेश्चन है। पूछा है किसी भी आर्टिकल का रजिस्ट्री करना है, इसके अलावा बीमा करना है, वैल्यू पेबल के तहत भेजना है, उसका टाइमिंग आपको बताना है सप्ताह के सामान्य कार्य दिवस में और शनि, सिवाय शनिवार के कितने घंटों तक किया जाता है। याद रखिएगा सिवाय शनिवार।
सिवाय शनिवार के कितने घंटों तक किया जाता है? Registry and booking of insurance item which value payable money order are also included during the normal working day week except Saturday. छह से सात घंटा, तीन से चार घंटा, या फिर तीन से पांच घंटा, चार से छह घंटा। अगला सवाल स्क्रीन पर आ गया, अगला सवाल स्क्रीन पर आ गया, उत्तर करेक्ट हो जाएगा सी। तो छह से सात घंटा। एक रिवीजन करवाता हूं आपको थोड़ा सा, ध्यान रखिए। टिकट वगैरह, पूछताछ वगैरह जो डाकघर का टाइमिंग है सभी टाइमिंग में कर सकते हैं। रजिस्ट्री उजिस्ट्री बुक करना है छह से सात घंटा करेंगे, छह से सात घंटा आपका Monday to Monday to Friday करेंगे, ठीक है। पांच घंटा आप शनिवार को करेंगे, रजिस्ट्री का बात कर रहा हूं, बुकिंग वगैरह का, ठीक है। और बैंकिंग वाला जो काम है उसको पांच घंटा करेंगे, बैंकिंग वाला काम जो है पांच घंटा करेंगे सोमवार से शुक्रवार, और तीन घंटा करेंगे शनिवार। तो ये थोड़ा शॉर्ट रिवीजन हो गया क्योंकि आपको चीजें क्लियर रहें। अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर लगा दिया, अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर लगाया है, पूछा है रजिस्ट्री, बीमा की बुकिंग, वीपी पार्सल, तार मनी ऑर्डर सम्मिलित है। ये कार्य डाकघर में शनिवार के दिन कितने बजे और कितने घंटों के लिए किया जाएगा? अच्छा सवाल है क्योंकि थ्योरी से निकाल निकाल कर सिचुएशन के हिसाब से सवाल बनाया गया है, इसलिए सभी सवाल को आप ध्यान रखिए। चलिए बताइए अगला सवाल, अगला सवाल बताइए। आप शनिवार का बात किया, शनिवार को आपको बताना है शनिवार को कितने बजे तक किया जाएगा। तो आपको ध्यान रखना है, मैंने बताया कि पांच घंटा, ठीक है। कितना बुकिंग वगैरह काम जो है तीन बजे तक पांच घंटा, तीन बजे तक पांच घंटा। चौहत्तर का जो करेक्ट जवाब होगा वो होगा बी। काफी लोगों ने इसका जवाब करेक्ट दे दिया। अगले क्वेश्चन को टारगेट करते हैं, क्वेश्चन नंबर 75। क्वेश्चन नंबर 75, आपको पता है डाकघर में टोटल 17 छुट्टी है, 17 छुट्टी है जिसमें से 14 जो है सभी सर्किल में समान है, तीन जो है सर्किल टू सर्किल वेरी करता है, तीन सर्किल टू सर्किल वेरी करेगा मतलब सभी सर्किल में डिफरेंस हो सकता है, और 14 छुट्टी सभी सर्किल में बराबर मतलब सेम डेट पे होता है। तो अगला पूछा छुट्टी के बारे में क्वेश्चन था, इसलिए इसको मैंने क्लियर कर दिया है कि कौन सा डाकघर का छुट्टी नहीं है। तो अगला बुद्ध पूर्णिमा, महावीर, रक्षाबंधन, गुड फ्राइडे। आपको पता रक्षाबंधन के दिन कभी डाकघर में छुट्टी नहीं रहता। पोस्टमैन सभी जो राखी होता है उनका डिलीवरी करता है, तो उसका महत्वपूर्ण काम हो जाता है, उस दिन स्पेशल ड्यूटी उसकी लगती है, तो इससे भी आप थोड़ा गेस कर सकते हैं। Updated total postal holiday are, मतलब जो अपडेटेड वाला टोटल डाकघर का छुट्टी है उसके बारे में आपको बताना है। टोटल 11 अपडेटेड छुट्टी है, अभी पिछला क्वेश्चन में बताया उसके बारे में 13 है।
बारह है या फिर चौदह है, इसके बारे में बताइए। अपडेटेड वाला, अपडेटेड वाला टोटल जो है सत्रह है, इसको करेक्शन कर लीजिएगा, टोटल सत्रह है, ठीक है। क्वेश्चन को थोड़ा करेक्शन कर लीजिएगा, टोटल सत्रह है। सभी सर्किल में समान पूछा होता है इस क्वेश्चन में तो हम लगाते चौदह, लेकिन इस क्वेश्चन को थोड़ा करेक्शन करिएगा, अपडेटेड वाला सत्रह है टोटल, ठीक है। चलो अगला देख लो, दोनों चीजें मैंने बता दी, जब पीडीएफ दूंगा तो करेक्शन कर दूंगा, चिंता नहीं करना। चलो अगला देखो, अगला सवाल, how will mail be treated if full postage has not been paid. बोला है कि आपका जो आर्टिकल है, अगर उस आर्टिकल पर पूरा पैसा आपने पेड नहीं किया तो कैसा ट्रीटमेंट उस आर्टिकल के साथ किया जाएगा। ऐसा आर्टिकल जिन पर डाक भार भुगतान नहीं किया तो ऐसे डाक के साथ क्या व्यवहार किया जाएगा। ऑप्शन कुछ दिए हैं, more security is not use sending than other unregistered mail, mail will be detain, both of above are true, both above are false. जो सही जवाब हो जाए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी का, क्वेश्चन बोला था कि आर्टिकल जिस पर पूरी तरीके से पोस्टेज पेड नहीं, उस आर्टिकल के साथ ऑप्शन नंबर ए जो है सुटेबल ऑप्शन हो जाएगा, दूसरे आर्टिकल की तुलना में उसको ज्यादा सिक्योरिटी नहीं दी जाती है। अगला क्वेश्चन को टारगेट करते हैं, सेवेंटी एट नंबर क्वेश्चन है, choose the correct option regarding desirability of prepayment of postage. डाक भार की पूर्व अदायगी वांछनीयता के संबंध में आपको कुछ विकल्प दिए हैं, उनमें से आपको सही विकल्प का चयन करना है। क्वेश्चन आपने अगर क्लॉज नंबर नाइन को रीड किया तो इस क्वेश्चन को आप अवश्य कर जाएंगे। Effort will made to send such mail as soon as possible, कि आर्टिकल को जल्दी से जल्दी भेजने का प्रयास किया जाता है अगर आपने आर्टिकल पर पूरी तरीके से प्रीपेड किया है तो। Such mail will stopped, both of are true, both above are false. Prepayment of postage के संबंध में आपको एक कथन का चयन करना है, जो कथन सही है, जो सही उत्तर इसका हो जाएगा, जो सुटेबल ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ए। इस आर्टिकल को जल्दी से जल्दी भेजने का प्रयास करेगा और उसका डिलीवरी का जल्दी से व्यवस्था करेगा। तो मतलब आर्टिकल क्वेश्चन नंबर अठहत्तर का जो सही उत्तर है वो हो जाएगा ए। अगले क्वेश्चन की ओर हम चलते हैं। अगला क्वेश्चन 79 नंबर क्वेश्चन है, postage can be paid at the post office. किस रूप में आप आर्टिकल पर पोस्टेज पेड कर सकते हैं? पोस्टेज स्टाम्प, इसके अलावा ऑप्शन आपके पास कैश, इसके अलावा ये दोनों, या फिर नन ऑफ दीज. बताइएगा। अगला क्वेश्चन है कि पोस्टेज आपको पेड करना है, किस रूप में आप पेड कर सकते हैं। इसके अलावा आप फ्रैंकिंग मशीन का उपयोग करके भी आर्टिकल पर पैसा पेड कर सकते।
क्वेश्चन नंबर 79 उत्तर सी हो जाएगा। तो ये दोनों चीजें तो है कि डाकघर में आप डाकभार का भुगतान या तो टिकट के द्वारा कर लीजिए या तो कैश के द्वारा कर लीजिए। तीसरा ऑप्शन क्या है? तीसरा ऑप्शन है फ्रैंकिंग इंप्रेशन, फ्रैंकिंग मशीन के माध्यम से भी उस आर्टिकल पर पैसा पेड कर सकते हैं। डाकघर आपको ऑप्शन देता है, बड़े-बड़े जो कंपनियां होती हैं, फर्म होते हैं, वो ऐसा काम करती हैं। क्वेश्चन नंबर 80 आपके स्क्रीन पर है और इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में डाल बताइएगा। The Indian Post Office under authority of Government of India. Payment is received by issuing payment of post stamp. This is statement is true or false. बताइए कि भारतीय डाकघर भारत सरकार के प्राधिकर के अंतर्गत सामान्यतः डाकभार का भुगतान डाक टिकट जारी करके प्राप्त कर सकता है। कभी-कभी आपको एक स्टेटमेंट दे देगा, स्टेटमेंट ये दे देगा कि भारतीय डाकघर डॉट डॉट के अधिकार के तहत डाकभार का भुगतान डाक टिकट जारी करके करता है। तो आपको जो ध्यान रखने वाला बात यह है कि भारत सरकार के अधिकार के अंतर्गत ये प्रक्रिया की जाती है। और कथन में आपसे पूछा था कि कथन सही है या कथन गलत है, तो आपके दिमाग में बिल्कुल उत्तर आ रहा होगा, कथन जो है बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन 81 नंबर क्वेश्चन है और क्वेश्चन नंबर 81 को देखिए और जवाब कमेंट बॉक्स में। सवाल को मैं रीड कर देता हूं। Some post office stationery include envelope, inland newspaper, post card issued, it is. पूछा है या फिर बोला है कि डाकघर की कुछ लेखन सामग्री जिसपे एनवलप आएगा, जिसपे अंतर्देशीय पत्र कार्ड आएगा, पोस्ट कार्ड आएगा, जारी करना शामिल है। कथन ट्रू है, कथन फॉल्स है। कथन बिल्कुल ट्रू है क्योंकि किसी भी डाकघर में ये चीजें आप प्राप्त कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन 82 नंबर का है। अगला क्वेश्चन 82 नंबर का है, इसको आपको समझना है, जवाब कमेंट बॉक्स में डालना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, यदि ऐसी लेखन सामग्री उस पर डाक टिकट के मूल्य से अधिक डाक भार लिया जाना है, हो सकता है ये क्वेश्चन का स्टेटमेंट आपको समझ में नहीं, मैं बताता हूं। यदि आपका आर्टिकल में 22 रुपए का टिकट लगा है और उस पर 27 का लिया जाना है, तो पूछा है कि अपेक्षित मूल्य के अतिरिक्त डॉट डॉट लगाकर इस फर्क को पूरा किया जा सकता है। गोंद, डाक टिकट, कागज या फिर उपरोक्त में से सभी। 22 का स्टाम्प लगाया है, लगना 27 का है, एक्स्ट्रा टिकट लगा के इस डिफरेंस को आप मैन पूरा करके लगाकर मैनेज कर सकते हैं। चलिए अगला सवाल देखिएगा। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 83, क्वेश्चन नंबर 83 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वेरी इंपॉर्टेंट।
वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, बताइएगा। What are the stamp issued by central government which are not use for payment of postage? केंद्र सरकार द्वारा कौन से टिकट जारी किए जाते हैं जिनका प्रयोग डाकभार के भुगतान के लिए नहीं किया जाता? रेवेन्यू टिकट, फ्रैंक, दोनों या इनमें से कोई नहीं। बताइएगा। What are the stamp issued by central government which are which are not use for payment of postage? आपको पता होना चाहिए रेवेन्यू टिकट केंद्र सरकार जारी करता है और रेवेन्यू टिकट जो है वो पेमेंट ऑफ पोस्टेज के लिए वैलिड नहीं है, मतलब इसका उपयोग आप डाक भार के भुगतान के लिए नहीं कर सकते हैं। बात समझ में आ गया? तो अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 84, क्वेश्चन नंबर 84 आपकी स्क्रीन पर है। टिकट संकलनकर्ता टिकट संग्राहक की आवश्यकता को पूरा करने के लिए विभाग ने खोले हैं philately bureau, philately bureau, book stall, speed post counter या नन ऑफ these. Ticket संकलनकर्ता मतलब जो नए नए टिकट जब डे टू डे जारी किए जाते हैं तो फर्स्ट डे जो स्टाम्प होते हैं, जो टिकट होते हैं, उनको जल्दी से कलेक्ट करने के लिए एक अकाउंट ओपन करवाता है। डिफरेंट टाइप का कैटेगरी होता है, खेल का कैटेगरी है, हिस्ट्री है, किसी ने बहुत सारे स्वास्थ्य में अच्छा किया है, विज्ञान के लिए अच्छा किया है, प्रकृति के लिए अच्छा किया है, सभी चीजों में भारत सरकार टिकट जारी करती है। अब कोई इसको कलेक्शन करने का शौक रखता है तो उसके लिए फिलाटेली ब्यूरोज खोले गए हैं। ठीक है, चलिए अब तो बात किया कि अगर कोई भी व्यक्ति जो है वो अगर भारत के अंदर ये करना चाहता है तो ये तो आसानी से कर सकता है एक अकाउंट ओपन करवा के। तो अगला जो आपसे सवाल पूछा था वो ये था कि अगर कोई विदेश का व्यक्ति है, ठीक है, वो टिकट कलेक्ट करना चाहता है तो इसका सुविधा कौन से डाकघर में दिया है। तो पूछा है to meet the needs philatelist of philatelist from abroad carried out by philately bureau. बताइए जो विदेशों के आर्डर रहेंगे उनका निष्पादन किस प्रकार से किया जाएगा। Philately bureau Mumbai GPO, Nagpur GPO, Chennai GPO, New Delhi GPO. Important question है, 85 नंबर का है, 85 नंबर का, बिल्कुल बंबई जीपीओ के द्वारा इसका निष्पादन किया जाएगा। काफी लोगों का जवाब इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग सही हो रहा है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए 86 नंबर, भारत में सभी डाक टिकट संग्रह कार्यालयों में घरेलू डाक टिकट संग्राहक जमा खाता प्रणाली कब से शुरू की गई थी?
Domestic philately deposit at all philatelyist office India. When was the account system started? एक अगस्त 1965, ये आपको डेट ध्यान रखना पड़ेगा कि 1 अगस्त 1965 भारत में घरेलू डाक टिकट संग्रह जमा खाता प्रणाली शुरू किया गया था। तो क्वेश्चन नंबर 86 का जो करेक्ट जवाब हो जाएगा, ये डेट याद कर लीजिएगा, डेट नहीं भूलिए, 1 अगस्त 1965, आज के बाद नहीं भूलेगा। अगला सवाल है कि यदि कोई भी व्यक्ति जो है फिलाटेली डिपॉजिट अकाउंट इंडिया में ओपन करवा रहा है भारत में कलेक्शन के लिए, तो उस अकाउंट को कम से कम कितना राशि देकर ओपन करवाएगा? Philately deposit account can be open with minimum amount R S दो सौ रुपए, तीन सौ रुपए, चार सौ रुपए या पांच सौ रुपए। क्वेश्चन नंबर 87 का जो करेक्ट जवाब है दो सौ रुपए से इस खाते को खुलवा सकता है। और जब भी कोई नया कलेक्शन आएगा, भारत सरकार के द्वारा कोई नया टिकट, डाक विभाग के द्वारा कोई नया टिकट जारी करेगा, तो उसको वो समय पर उसको भेज दिया जाएगा रजिस्टर्ड पोस्ट रजिस्टर्ड पोस्ट के माध्यम से। अगला सवाल देखिए, philately deposit account can be open through which the following. इनमें से किस माध्यम से आप पीडीए अकाउंट, पीडीओ को यदि मैं बोल दूं फिलाटेली डिपॉजिट अकाउंट, तो बताइए कि किस माध्यम से ओपन कर सकते हैं। कैश के द्वारा भी कर सकते हैं, मनी ऑर्डर के द्वारा भी कर सकते हैं, चेक, ड्राफ्ट, ये सभी के द्वारा कर सकते हैं। तो कुल मिला के जो हमारा जवाब करेक्ट हो जाएगा हो जाएगा ए बी सी, तो मतलब उपयुक्त में से सभी। चलिए सवाल अगला टारगेट करते हैं, 89 नंबर का सवाल है, 89 नंबर का। देखिएगा, पूछा है कि देशीय फिलाटेली जमा खाता व्यवस्था में यदि कोई नया स्मारक, नया स्मारक, नया टिकट, विशेष ड्राफ्ट टिकट जारी होने पर खातेदार को रजिस्ट्री डाक से भेजा जाता है और रजिस्ट्री डाक के लिए चार्ज क्या लेगा उसके बारे में पूछा है। 25, 5 रुपी, 6 रुपी या मुफ्त में भेजा जाएगा। सवाल इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान होना चाहिए कि जब भी कोई भी अकाउंट ओपन करवाएगा व्यक्ति जो टिकट कलेक्शन का शौक रखता है, तो रजिस्टर्ड पोस्ट के माध्यम से उसको ये जो सारे टिकट है वो भेज दिए जाएंगे। अगर वो बोलता है कि बीमा के माध्यम से भेजो तो बीमा के लिए उसको चार्जेस वगैरह देने पड़ सकते हैं। तो इसका जो करेक्ट जवाब होगा वो हो जाएगा ए। अगले क्वेश्चन को हम टारगेट करते हैं, क्वेश्चन नंबर 90। देखिए इस क्वेश्चन को, philately bureaus cater to needs which the following, कि फिलाटेली ब्यूरो जो खोले गए हैं उनकी आवश्यकता क्यों पड़ी या किनकी आवश्यकताओं की यह पूर्ति करता है। Stamp collector, insurance customer, banking या बल्क एक्सपोर्टर।
बढ़िया सवाल है, बताइए कि फिलाटेली ब्यूरोज किस उद्देश्य के लिए खोले गए? जो सही जवाब होगा वो जाएगा स्टाम्प कलेक्टर, मतलब जो टिकट कलेक्शन का शौक रखते हैं, क्योंकि इसका एक टैगलाइन है, शौक का राजा राजाओं का शौक। जो टिकट कलेक्शन करने का शौक रखते हैं उनके लिए फिलाटेली ब्यूरोज खोले गए हैं। ठीक है, जवाब काफी लोगों का सही आ रहा है। चलिए 91 नंबर का question, which the following die used to validate the marking franking should be. Franking machine पर अंकन वैध है, उसकी मान्यता के लिए निम्नलिखित में से कौन सी डाई उस पर होनी चाहिए? फ्रैंकिंग मशीन आपको मैंने बताया है कि उसका उपयोग डाक भार के भुगतान के लिए किया जाता है, उस पर दो डाई होती है, कौन कौन सी डाई होती है? तो ये डाई का बात कर रहा है, ये पुराना फ्रैंकिंग मशीन है, इलेक्ट्रॉनिक फ्रैंकिंग मशीन में डाई होती थी, अभी डाई वगैरह नहीं, अभी होता है असेंडिंग मीटर और डिसेंडिंग मीटर, दो मीटर होते हैं अभी। पहले वाले जो फ्रैंकिंग मशीन है उसमें डाई होती थी, एक होता था मूल्य डाई, एक होता था लाइसेंस डाई। इसका थोड़ा कहानी बता दूं तो ऐसा था कि मूल्य डाई को आप एक से ज्यादा बार लगाइए, ठीक है। मूल्य डाई का मतलब क्या है कि 22 रुपया का स्टाम्प है, 27 का है, 32 का है। लाइसेंस डाई मतलब इस कंपनी का है, एलआईसी का है, हाई कोर्ट का है, कोर्ट का है, जहां कभी कोई संस्थान है, इंस्टीट्यूशन है, उसका है, ये लाइसेंस डाई प्रूव करता था। चलिए इसका जवाब सी हो गया क्योंकि दोनों डाइयां जो हैं उपलब्ध होती। चलिए फ्रैंकिंग मशीन के संबंध में कितनी डाइयां उस पर मान्य है? How many die are valid relation to franking machine? 1, 2, 3 या फिर 4। फ्रैंकिंग मशीन में दो डाई होगा, पिछला क्वेश्चन में मैंने आपको बताया कि दो डाई उपलब्ध होगा, एक होगा वैल्यू डाई और एक होगा आपका लाइसेंस डाई। ठीक है, वैल्यू डाई आप कितने बार लगाइए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन लाइसेंस डाई आपको एक बार ही लगाना है, ये बात आपको नहीं भूलना चाहिए। ठीक है, तो दो डाई होगा। अगला क्वेश्चन को टारगेट करते हैं, सरल क्वेश्चन था। चलिए अगला सवाल ये है कि which authority issue licence to use franking machine. बताइए कौन फ्रैंकिंग मशीन का लाइसेंस जारी कर सकते हैं? बताइए, circle head, secretary, superintendent, post master. बताइए इसका जो करेक्ट जवाब हो जाएगा सी हो जाएगा। फ्रैंकिंग मशीन जारी करने का अधिकार सुपरिटेंडेंट या फिर मंडल अधीक्षक के पास है। जो बी बता रहे हैं उन लोग गलत हैं। ठीक है, चलिए अगला देखिएगा। Franking impression should be of following colour. Franking impression जो रहेगा वो किस कलर में रहेगा? दो कैटेगरी। फ्रैंकिंग मशीन का मास्टर वीडियो बनाया है दोस्त, आप सभी ने देखा होगा और आप गलत नहीं करोगे, मैं आपसे उम्मीद करता हूं। Bright black colour, bright red colour, bright pink colour, bright green colour. पूछा कौन सा रंग का होगा, तो बार बार चर्चा करते हैं, कोई बोलता है रेड होगा, कोई बोलता है कि ब्लू होगा। जो करेक्ट जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा आपका कि ब्लू रंग का होता है। जब कभी नहीं पूछे, उस पर मेंशन नहीं करे, मेंशन नहीं करे कि रिमोटली वाला है कि इलेक्ट्रॉनिक वाला है, तो आपको नीला लगा देना है। अगर मेंशन करे कि बताइए कि इलेक्ट्रॉनिक वाले में, तो इलेक्ट्रॉनिक वाले में लाल और फिर रिमोटली वाले में नीला। चलो अगला देखो, following postal article frank will be treated as unpaid. बताना है कि कौन से आर्टिकल जो ट्रीट किए जाएंगे अनपेड। अगला सवाल ये था, फ्रैंकिंग का ही सवाल था, सवाल ये था, गौर से सुनिए कि किस फ्रैंक आर्टिकल को अनपेड माना जाएगा, जिस पर प्रीवियस डेट का स्टाम्प लगा है, जिस पर बाद का लगा है आफ्टर, जो लेटर बॉक्स में पोस्ट किया गया है, या फिर ये सभी। ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, आज के बाद ये क्वेश्चन आपको नहीं भूलेगा। ऐसा आर्टिकल जिस पर प्रीवियस डेट का स्टाम्प लगा है, नो नो नो, अगर आप letter box collect correct answer choose कर रहे हैं तो गलत है, बात समझिएगा। ये तीनों कंडीशन है, ये तीनों कंडीशन में अनपेड मानेंगे। प्रीवियस डेट का स्टाम्प लगा उसको भी अनपेड, आफ्टर का लगा उसको भी अनपेड, अगर लेटर बॉक्स में पोस्ट किया उसको भी अनपेड माना जाएगा। मतलब उत्तर नंबर डी जो है इसका करेक्ट जवाब है। चलिए अगला सवाल देखिए, 96 नंबर का सवाल है, बताइए लाइसेंसधारी मशीन द्वारा फ्रैंक वस्तुओं को दो डाकघर में डालना चाहता है, उन्हें एक डाकघर और दूसरा डॉट डॉट में डाल सकता है। बात समझिएगा, इलेक्ट्रॉनिक वाला जो फ्रैंकिंग मशीन था, इलेक्ट्रॉनिक वाला जो फ्रैंकिंग मशीन था उसको दो डाकघरों में डालने का प्रबंध किया। रिमोटली वाला फ्रैंकिंग मशीन जो है उसको एक डाकघर में डालने का प्रबंध है। ये जो नियम का चर्चा कर रहा है ये इलेक्ट्रॉनिक वाला नियम है। तो इलेक्ट्रॉनिक वाले में एक तो हम डाल देंगे डाकघर में और दूसरा हम डालेंगे या तो मोबाइल या तो नाइट या तो फ्रैंक या तो ऑल ऑफ the. बताइए कौन सा उत्तर करेक्ट है। If the licence want to draw frank article by machine in two post offices, he can be sent one post office, other to dot dot post offices. Which option is correct? जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा नाइट पोस्ट ऑफिस। एक तो हम डाल देंगे डाकघर में, दूसरा हम डाल देंगे नाइट पोस्ट ऑफिस। चलिए चलें अगले सवाल की ओर चलते हैं। अगला सवाल 97 नंबर का। बात समझ लीजिए थोड़ा सा भाई साहब, बात समझिएगा। Frank article will be bundle separately according to the dot dot each frank and will be given at counter. ये फ्रैंक की गई वस्तुएं हर फ्रैंक डॉट डॉट के अनुसार पृथक बंडलों में बांधकर काउंटर पर दी जाएंगी। वजन के अनुसार, मूल्य के अनुसार या फिर आवरण के अनुसार। आप जब भी फ्रैंक आर्टिकल लाते हैं तो सेपरेट बंडल बनाना है। बंडल का कैटेगरी रहेगा बाईस रुपए का एक बंडल तो सत्ताईस रुपए का एक बंडल, तो भाई बत्तीस रुपए का एक बंडल और सैंतीस रुपए का एक बंडल, ऐसा करके आपको डाकघर में पेश करना है। ये बात आपको गौर करना है इस बात के ऊपर। चलें अगले सवाल की ओर। 98 नंबर का सवाल, फ्रैंकिंग मशीन का ही क्वेश्चन है। फ्रैंकिंग मशीन का क्वेश्चन आता है दोस्त, इसीलिए आपको क्वेश्चन देखने को, हर एक क्वेश्चन को कवर करने का प्रयास किया है। अगला सवाल ये पूछा है, frank article shall be deliver over counter, post office, office and every dispatch shall be accompanied by what licence और his representative is required to carry और आइडेंटिफिकेशन। कि फ्रैंक की आर्टिकल को डाकघर या डाक रहे काउंटर पर दी जाएगी, प्रत्येक प्रेषण के साथ लाइसेंसधारी को या उसके प्रतिनिधि के पास पहचान के लिए होना चाहिए। विंडो डिलीवरी टिकट होना चाहिए, रिप्रेजेंटेटिव का आधार कार्ड चाहिए या ड्राइविंग लाइसेंस चाहिए, या इनमें से कोई नहीं। क्योंकि आप ला रहे हो तो आपको पहचान होना चाहिए ना कि आप किस संस्थान से आए हैं। तो हर एक लाइसेंसी के पास, लाइसेंसधारी के पास एक विंडो डिलीवरी टिकट होना चाहिए, ठीक है, एक विंडो डिलीवरी टिकट होना चाहिए। अगला सवाल देखिए 99 नंबर का। अगला सवाल देखिए, application for licence use franking machine in India will be accepted on giving. Bharat में फ्रैंकिंग मशीन के प्रयोग के लाइसेंस संबंधित को आवेदन पत्र देने पर मंजूर किया जाएगा। बताइए कि कौन उससे संबंधित आवेदन पत्र मंजूर कर सकता है? एसपीओज, सेक्रेटरी पोस्ट या फिर मंडल अध्यक्ष। या ऑप्शन को करेक्शन कर लीजिएगा, ठीक है, दो ऑप्शन सेम मिल गए आपको। बिल्कुल इसका जो करेक्ट जवाब हो जाएगा ए भी करेक्ट हो जाएगा और सी भी करेक्ट, क्योंकि मंडल अध्यक्ष भी वही है, अधीक्षक भी वही है, ठीक है। मंडल अध्यक्ष बोलेगा तो आपको ध्यान रखना है। चलते हैं अगला देखो, अगला क्वेश्चन देखो, हंड्रेड नंबर का क्वेश्चन। अगला देखिए क्वेश्चन बताइएगा। हो सकता है कि आप जब अपना फ्रैंकिंग मशीन ला रहे हैं तब उस दिन का डाक भेज दिया गया, तो आपका जो फ्रैंकिंग मशीन वाला डाक है उसके साथ क्या किया जाएगा, उसी के बारे में एक क्वेश्चन पूछा गया है कि on dispatch of last post of the day the licensee shall be given at the post office a posting dot dot duly filled in and sign with date, letter docket, daily docket, daily mail charge या फिर ऑल ऑफ द अबव। कि दिन में अंतिम डाक भेज देने पर लाइसेंसधारी को डाक डालने वाले डाकघर पर डॉट डॉट यथा उचित रूप से भरकर उस पर तारीख सहित हस्ताक्षर करके देना पड़ेगा और उसको लास्ट जो डाक चला गया उसके बाद उसको भेजा जाएगा। बात समझ में आ रहा ना? तो उसको डेली डॉकेट, एक दैनिक डॉकेट भरकर सबमिट करना पड़ेगा। ठीक है, ये था आज का आखिरी सवाल। ठीक है, उम्मीद करता हूं आज का सेशन आपको अच्छा लगा है। सेशन अच्छा लगा है थम्स अप करिएगा। इसी ऊर्जा के साथ आप 2024 के विभागीय परीक्षा के लिए रात दिन एक करेंगे और मेहनत करेंगे। 2024 में limited departmental competitive exam crack करेंगे। कल फिर से मिलते हैं इसी टाइम में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, तैयार रहिए कल के लिए, ध्यान रखिए। गुड नाइट, शुभ रात्रि, टेक केयर।